Hello everyone and welcome to my YouTube channel. और आज के इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रही हूँ ब्रेड पकौड़ा की रेसिपी, जो कि बहुत पसंद आती है सबको। और अभी गर्मियों की छुट्टी का टाइम चल रहा है तो सब लोग बहुत ही चाव से इसको बना के खा सकते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे उबले हुए आलू को मैश कर लिया है और उसके साथ मैंने लिया है मिर्ची, अदरक, लहसुन और धनिया पत्ती। तो ये जाएगा स्टफिंग के लिए। तो चलिए अब हम बैटर रेडी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है बेसन और उसमें डाल दिया है हल्दी। उसके बाद मैंने डाला है लाल मिर्ची पाउडर। थोड़ा सा तीखा करेंगे तो ज़्यादा चटपटा और टेस्टी लगता है। उसके बाद मैंने ज़ीरा और काली मिर्च के पाउडर को घोल करके डाल दिया है और साथ ही में डाला है स्वाद के अनुसार नमक। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है चावल का आटा, जिससे कि ये कुरकुरी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए अब हम इसको मिला लेते हैं। तो इसको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के आपको अच्छी तरह से फेंटना है ताकि इसमें जो लम्स हैं वो ना पड़े। तो कम से कम आपको दो से तीन मिनट इसको देना पड़ेगा, तभी ये जाके अच्छी तरह से फेंटेगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो तीन मिनट तक इसको फेंटा है। उसके बाद में ये कुछ इस तरह से बनके रेडी हो चुका है। तो चलिए अब हम स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में डाला है ऑयल। उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है जीरा। तो एक सेकेंड बाद मैंने उसमें डाला है मिर्च। उसके बाद में लहसुन और अदरक को मैंने कूट लिया है और इसको भी मैं इसी टाइम पे इसमें डालूँगी। और इसको बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, जस्ट एक दो सेकेंड के लिए ही इसको पकाना है। उसके बाद में हम डालेंगे इसमें मसाले। तो मसालों में मैंने इसमें डाला है एवरेस्ट का मीट मसाला। तो मैंने यहाँ पे दो चम्मच यूज किया है। और उसके बाद डाल देंगे हल्दी। तो हल्दी टोटल ऑप्शनल है, आपका मन हो तो आप डालें और ना मन हो तो ना डालें, लेकिन थोड़ा सा डालेंगे तो वो देखने में अच्छा लगता है। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें स्वाद के अनुसार नमक और इन सारी चीज़ों को एक दो मिनट के लिए हमें भून लेना है। उसके बाद में हमने जो मैश किया हुआ आलू रखा था उसको हम डालेंगे इसमें और उसको जो है हमें तीन से चार मिनट तक के लिए अच्छी तरह से भूनना है, ताकि जो हमारे बाकी के मसाले हैं और नमक है वो अच्छी तरह से आलू में मिल जाए और एक अच्छी सी स्टफिंग बन के रेडी हो जाए। तो कम से कम मैंने इसको दो तीन मिनट तक अच्छी तरह से भुना है। तो इस तरह से कुछ आपको चला करके भुनना है। तो ये कुछ ऐसी दिख रही है अभी। तो अब बारी है इसमें फ्रेश धनिया पत्ती डालने की। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा करके धनिया पत्ती डाला है क्योंकि ये खाने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसको भी हमें मिला लेना है और इसको ठंडा करने के लिए हमें एक प्लेट में निकाल करके रख देना है।
और अब बारी है हमें अपने बैटर को चेक करने की। तो मैंने इसको सबसे पहले रेडी किया था और ढक के रख दिया था ताकि ये अच्छी तरह से फूल जाए। तो इस बात का आपको ज़रूर ख्याल रखना है। तो बैटर जो है वो बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। तो मैंने जैसे रेडी किया है वैसे ही आपको रेडी करना है, ना ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। उसके बाद जो हमारी आलू की स्टफिंग है वो भी ठंडी हो चुकी है और मैंने जो ब्रेड यूज किया है वो मीडियम साइज का ब्रेड है, ना तो ज़्यादा पतला है और ना ही ज़्यादा मोटा है। और ये साइज ब्रेड पकौड़े के लिए सबसे बेस्ट है। तो चलिए अब हम ब्रेड में स्टफिंग अपना फिल कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पे सेंटर में इसको रखूँगी। तो आपको अच्छी तरह से जो स्टफिंग है उसको फिल करना है ताकि खाने में जो है वो टेस्टी लगे। उसके बाद में इसके ऊपर हम दूसरे ब्रेड को रखेंगे। तो जैसे मैं कर रही हूँ सेम प्रोसेस आपको वैसे ही करना है और ये बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो अब हम इसको कट करेंगे। तो आपको साइड से तिरछे इसको कट करना है ताकि ये ब्रेड पकौड़े की शेप में आ सके। तो देखिए मैंने इसको अच्छी तरह से रेडी कर लिया है और इसी तरह से आपको बाकी के सारे जितने भी ब्रेड है आपको रेडी करना है। तो मैंने ये सारा कुछ रेडी कर लिया है और अब चलते हैं इसको डीप फ्राई करने के प्रोसेस पे। तो यहाँ पे जो बेसन का घोल है इसमें जो है आपको ब्रेड के घोल को इस तरह से डिप करना है। और एक चीज़ मैं आप सबके साथ यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी कि ये जो bread pakoda फ्राई किया जा रहा है वो मैंने नहीं फ्राई किया है, मेरी दादी सास ने फ्राई किया है। तो बैटर में कुछ इस तरह से ब्रेड पकौड़े को अच्छी तरह से आपको कोट करना है और बारी-बारी से आपको इसमें डालते जाना है। एक बात का आपको और भी ज़्यादा ध्यान रखना है कि आप जो ऑयल डालें वो थोड़ा सा ज़्यादा करके डालें, क्योंकि जो हमारा ब्रेड पकौड़ा है वो ऑयल थोड़ा सा सोखता है, तो उसके लिए आपको इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा करके डालना होगा, तभी ये अच्छी तरह से डीप फ्राई होगा, कुरकुरी होगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो देखिए कुछ इस तरह से आपको उलट पुलट करके इसको डीप फ्राई करना है गोल्डन ब्राउन होने तक। और गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम रखे, बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इसको अच्छी तरह से थोड़ा सा टाइम देके आपको इसको डीप फ्राई करना है, तभी ये कुरकुरी बनेगी। तो जो हमारा ब्रेड पकौड़ा है वो बनके रेडी हो चुका है, एक परफेक्ट कलर भी आया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसको निकालने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा ताकि जो हमारा ऑयल है वो अच्छी तरह से निकल जाए, क्योंकि हमने इसको जो है वो डीप फ्राई किया है। तो यहाँ पे बारी-बारी से मैं सारे ब्रेड पकौड़ों को अच्छी तरह से निकाल रही हूँ और आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा टेस्टी कुरकुरी बनी है। तो चलिए अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे एक प्लेट में एक मीठी चटनी और एक तीखी चटनी लिया है। ये ब्रेड पकौड़े के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस गर्मी की छुट्टी में आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और उसके साथ साथ बहुत सारे लोगों को पसंद होती है हरी मिर्ची, तो उसको भी मैंने अच्छी तरह से तल लिया था ऑयल में ही।
तो देखा आपने, बहुत ही इजी तरीके से ये बन के रेडी हो चुका है और देखने में भी काफ़ी ज़्यादा क्रंची लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी है। तो एक टिप मैं आपको यहाँ पे देना चाहूँगी कि कोई भी आप पकौड़ा बनाएं तो उसमें चावल का आटा ज़रूर डालें, इससे वो जो है कुरकुरी बनती है। तो चलिए, वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलती हूँ मैं आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।